हेलो एवरीवन, मैं पुष्पा राजपूत pushpa ki rasoi में आप सबका स्वागत करती हूँ। जैसे कि आपको पता ही है कि इस समय बहुत ही अच्छा मौसम है, हर जगह बारिश होने लगी है। तो बारिश में कुछ मन करता है ना कि कुछ स्पेशल हो जो हेल्दी भी हो और खाने में खास करके टेस्टी भी हो। तो मैं आप लोगों के लिए आज बहुत ही स्पेशल नाश्ता लेकर के रेसिपी आई हूँ। तो इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी बेसन की। तो ये मैंने कप ले लिया है, आप कप ले सकते हैं, कोई भी आप एक बर्तन ले सकते हैं। तो मैंने इसमें एक कप बेसन डाल दिया है। और अब हम, यदि आपने एक कप बेसन लिया हुआ है तो आपको एक चम्मच ज़रूरत पड़ेगी चावल के आटे की। यदि आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसके जगह पिसी हुई सूजी का पाउडर ले सकते हैं। तो ये ऑप्शनल है, आपके पास जो भी हो आप उसको इसमें यूज कर सकते हैं। तो यदि आप ज़्यादा बना रहे हैं तो उसके हिसाब से आपको चावल का आटा कम ज़्यादा कर लेना है। जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि मैंने एक कप लिया हुआ है, तो एक कप में आपको एक चम्मच चावल के आटे की ज़रूरत पड़ेगी। तो अब फ्रेंड्स डालेंगे इसमें थोड़ी सी हम हल्दी। तो ये मैंने हल्दी डाली हुई है दो चुटकी के करीब। इसके बाद हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे हींग और थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार अजवाइन। कई लोग अजवाइन पसंद नहीं करते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। यदि आप अजवाइन खाना पसंद करते हैं, अजवाइन बहुत ही अच्छी होती है और ये हमारे, हम कितना भी गरिष्ठ क्यों ना खा लें, पर यदि आप किसी चीज़ में अजवाइन डाल देते हैं तो ये बहुत ही आसानी से पच जाता है। तो ये ऑप्शनल है, यदि आप अजवाइन खाना नहीं पसंद करते हैं तो आप इसको हटा सकते हैं। तो मैंने पहले भी बता दिया है कि इसमें मैंने एक चुटकी हींग डाल दी है और मैंने इसमें आधी चम्मच के करीब डाल दिया है अजवाइन। इसके बाद हमें जिस कप में हमने बेसन लिया हुआ था उतना ही हमें पानी की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैंने एक कप बेसन लिया था तो एक कप इसमें पानी एकदम परफेक्ट है। आप देखिए मैं धीरे धीरे से इसमें पानी डालते जा रही हूँ। बस इसमें आपको ध्यान रखना है बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। इकट्ठा पानी आप बिल्कुल मत डालिए, थोड़ा थोड़ा सा डालते जाइए और बैटर को अच्छे से आप घोलते जाइए। तो इस तरह से इसमें एक कप ही पानी की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये एकदम परफेक्ट बैटर बन करके तैयार होगा, ना ही आपका पतला बनेगा और ना ही ये घोल आपका गाढ़ा बनेगा। तो ये देखिए एक कप पानी में बहुत ही अच्छा ये बैटर बन करके तैयार हो चुका है। और इस तरह से हम इसको अच्छे से इसका बिल्कुल सॉफ्ट घोल तैयार कर लेंगे। इस तरह से हम घोलते रहेंगे तो ये क्या होगा, बहुत ही अच्छा लाइट ही घोल बन करके तैयार हो जाएगा। यदि आपके पास मेसन नहीं है तो आप चम्मच की हेल्प से भी इसको अच्छे से घोल तैयार कर सकते हैं। तो ये परफेक्ट हमारा घोल बन करके फ्रेंड्स तैयार हो चुका है। मैंने पहले भी बताया कि इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहनी चाहिए, थोड़ा सा आप इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। तो ये देखिए हमारा घोल इस तरह से होना चाहिए कि जैसे कि हम चम्मच में इसकी आप कोटिंग देख पा रहे हैं कि ये काफ़ी अच्छी कोटिंग है। तो इसी तरह से ये परफेक्ट घोल होना चाहिए, ना ही इससे ज़्यादा गाढ़ा और ना ही इससे ज़्यादा पतला। इसके बाद हम लेंगे कुछ सब्जियां जैसे टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, शिमला मिर्च, ये सबको हम बारीक काट करके तैयार कर लेंगे।
इसके बाद आपको ले लेना है नॉन स्टिक तवा और तवा को हल्का सा गर्म करेंगे। इसके बाद जैसे हम डोसा को फैलाते हैं ना, उसी तरह से हमें सेम इसको फैला लेना। ये बहुत आसानी से फैल जाता। आप जैसे कि देख भी पा रहे हो कि मैंने एक चम्मच बटर को लिया है और इस तरह से हम राउंड राउंड घुमाते हुए एक ही साइड से ये हमारे डोसा की तरह एकदम इसको फैला दिया है। तो ये है ना कितना आसान इसको बनाना। तो इसी तरह से हमें पूरा इसको फैला देना है और जैसे ही बैटर ये फैल जाएगा तो गैस को हम तेज़ खोल देंगे। और जैसे ही हम तेज़ खोलेंगे तो थोड़ा सा हल्का जैसे सिक जाएगा तो इसके बाद हम इसमें डाल देंगे बटर। आप बटर डाल सकते हैं, आप इसमें घी डाल सकते हैं या सरसों का ऑयल भी डाल सकते हैं। ये सभी में बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। तो इस तरह से हमें इसको फैला लेना है और अब हमें गैस को बिल्कुल कर देना है स्लो, क्योंकि हमें इसमें बहुत सारी प्रोसेस करना है तो उसके लिए हमें गैस को बिल्कुल स्लो रखना है, नहीं तो ये हमारा जो डोसा होगा वो नीचे से जल जाएगा। तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं कि ये हमारा जो हमने बटर इसमें डाला हुआ है पूरा अच्छे से इसमें मेल्ट हो चुका है। इसको हम चारों तरफ से अच्छे से इसको फैला देंगे और जो बचा हुआ है तो इसको हम नीचे नीचे डाल देंगे ताकि दूसरे साइड भी इसका जो ऑयल होगा वो नीचे तक इसका पहुंच जाएगा। इसके बाद आपको ले लेना है पिज़्ज़ा सॉस। यदि पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो आप इसके साथ में लाल चटनी भी डाल सकते हैं या आप टमाटो केचप भी इसमें यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से चम्मच भर करके इसमें चारों तरफ हमें अच्छे से फैला देना है। इसके बाद ये जब अच्छे से फैल जाएगा तो फिर हमें इसमें डालना है कुछ और मसाले, जैसे कि थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें चिली फ्लेक्स और इसके बाद हम बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे और बारीक कटी हुई हरी मिर्च, साथ में ही हम डाल देंगे इसमें थोड़ा सा कटी हुई बारीक शिमला मिर्च और साथ में ही हम डालेंगे इसमें स्वीट कॉर्न। यदि आपके पास इसके में यदि कोई चीज़ नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो इस तरह से बारी बारी हम सारी सब्जियां इसमें चारों तरफ इसमें फैला देंगे। इसके बाद हम डालेंगे इसमें ढेर सारा पनीर। तो मैंने पनीर को कद्दूकस करके इसमें डाल दिया है। तो इस तरह से मैंने ये बारीक वाला कद्दूकस लिया हुआ है, इससे हम इसको अच्छे से ग्रेट कर देंगे। तो इस तरह से चारों तरफ हमें पनीर को डाल देना है। पनीर डालने के बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे और थोड़ा सा हम स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। थोड़ा सा हम डालेंगे पिज़्ज़ा मसाला और थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे प्याज का और लहसुन का जो मैंने पीस करके रखा हुआ था। ये मेरा प्रीमिक्स पाउडर है, इसको मैं थोड़ा थोड़ा सा इसमें डाल दूंगी, इससे इसका फ्लेवर और भी अच्छा बन करके तैयार होगा। और मैंने ऊपर से इसमें थोड़े से स्वीट कॉर्न और डाल दिए हैं और इसको हम थोड़ा सा अब गैस को थोड़ा सा तेज़ खोल देंगे और इसको पकने देंगे। इसके बाद हमें इसमें डाल देना है चीज़। ये भी ऑप्शनल है, यदि आपको पसंद नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। चीज़ को भी हम थोड़ा सा कद्दूकस करके इसमें डाल देंगे।
थोड़ा सा हम भुंजा हुआ इसमें जीरा पाउडर, थोड़ा सा सौंफ पाउडर, थोड़ा सा ऊपर से हम चिली फ्लेक्स और डाल देंगे और इसको हम अच्छे से क्रिस्पी होने तक पकने देंगे। अब हम इसको नीचे से थोड़ा सा चला देंगे ताकि नीचे डोसा जो है हमारा जले ना। और इसके बाद गैस को हम फिर स्लो कर देंगे। अब हमें डाल देना है इसके ऊपर चीज़। चीज़ को हमें सबसे लास्ट में डालना है, पहले बिल्कुल नहीं डालना है। तो इस तरह से हम इसको चारों तरफ से अच्छे से कद्दूकस करके डाल देंगे। और अब हमें चीज़ को थोड़ा सा मेल्ट होने के लिए इसको कवर कर देना है। तो इन सब प्रोसेस करने में हमें एक मिनट का टाइम लगता है, इसीलिए हमने गैस को स्लो रखा है। और यदि आप स्लो नहीं कर पा रहे हैं तो आप गैस को ऑफ़ कर लें, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो मैंने देखिए इसको थोड़ा सा कवर कर दिया है और बस इसमें कुछ ही टाइम बाद ये हमारा चीज़ जैसे ही मेल्ट हो जाएगा तो हम ढक्कन को कवर इसको हटा देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है और ये हमारा बेसन वाला, इसको चीला भी बोल सकते हैं, पिज्ज़ा भी बोल सकते हैं, डोसा भी बोल सकते हैं। तो ये हमारा नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। ये बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। तो एक बार फ्रेंड्स इसको बना करके ज़रूर देखिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। और यदि मेरी चैनल पर नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि जो भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुंच सके और आप भी नए नए वीडियो के साथ बना करके एंजॉय कर सकें। तो ये हमारा बेसन वाला डोसा फ्रेंड्स बन करके तैयार हो चुका है और इसके आप जैसे चाहें वैसे पीस कट करिए। तो मैंने थोड़ा सा इसको तिकोना काटा हुआ है, तो इस तरह से मैं इसके तीन पीस कट कर दूंगी और अभी आपको काट करके दिखाऊंगी कि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन करके फ्रेंड्स तैयार होता है। इसको आप बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं, बच्चों को ऐसे ही खाने के लिए दे सकते हैं। ये खाने में बहुत ही हेल्दी भी है और साथ में टेस्टी भी है। और ख़ास बात यह है कि ये बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। इस समय इस जो मौसम हो रहा है, इस मौसम में ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा खाने में लाजवाब लगता है। तो एक बार फ्रेंड्स इसको बना करके ज़रूर देखिए और वीडियो थोड़ा सा भी यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। और आपकी पुष्पा इसी तरह से नई नई रेसिपी लेकर के हाजिर होती रहेगी। आज के लिए बस इतना ही। आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और हमारी रेसिपी के साथ इसी तरह से बने रहिए। इसमें जो मैंने चीज़ यूज किया हुआ है वो मैंने घर का ही डाला हुआ।